बढ़ रहे आगे, मना रहे हैं हम AzadiKaAmritMahotsav और इस विशेष मौके पर हमने आपके लिए कुछ निवेश के लिहाज से बेहतरीन सेक्टर चुने हैं। कौन से हैं वो सेक्टर जहां पर आने वाले समय में आपको मिल सकता है भरपूर मुनाफा और दे सकते हैं जो आपको निवेश का बड़ा मौका। आइए जानते हैं एक और दमदार सेक्टर। नूपुर हमारे साथ जुड़ रही है इस वक्त। नूपुर बताइए, बताइए नूपुर।
कंजम्पशन सर मेरे रडार पे है क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर होता है हर इकोनॉमी, हर देश के लिए। और जब बात आती है भारत की, जहां 140 करोड़ से ज्यादा की आबादी है, तो कंजम्पशन जैसे सेक्टर में ग्रोथ आना तो निश्चित है। कहाँ से आएगी ये ग्रोथ? तो सबसे पहले सरकार का ही टारगेट है कि ये इकोनॉमी फाइव ट्रिलियन डॉलर की हो, उसी के चलते आपको कंजम्पशन में, अ, डिमांड आती दिखेगी। सबसे पहले अगर हम नजर डालें तो ये ग्रोथ जो बदलती जागरूकता है उसके चलते अब लोगों में प्रोडक्ट्स को लेके, ब्रांड्स को लेके और जो इजी एक्सेस मिल रहा है इंटरनेट और ई कॉमर्स के जरिए, उसके द्वारा आपको इस सेक्टर में ग्रोथ आती दिखेगी। साथ ही साथ जो लाइफस्टाइल चेंजेस है और जो बदलती जीवन शैली है उसके चलते भी कंजम्पशन में आपको काफी बढ़त आती दिखेगी। आगे चल के इन्फ्लेशन में थोड़ी सी कमी और जो शहरीकरण हम देख रहे हैं जिस, जिस हिसाब से अभी हो रहा है बढ़ती आय के चलते, और जो प्रीमियमाइजेशन है वहां भी घरेलू खपत से भी कंजम्पशन में पिकअप आते आपको दिखेगा। कंजम्पशन से जुड़े सारे सेक्टर्स को फायदा होना तय है। जैसे ही पर कैपिटा इनकम बढ़ती है, चाहे वो FMCG स्पेस हो, पर्सनल हेल्थ केयर हो, अपैरल हो, फैशन हो, real, residential home, अ, रियल एस्टेट हो, हर जगह आपको बढ़त ही दिखेगी। खास बात यह कि सबसे ज्यादा ग्रोथ आपको ग्रामीण भारत से आती दिखेगी, क्योंकि उसके दो कारण हैं। पहला, वहां की जो डिस्पोजेबल इनकम है उसमें ज्यादा ग्रोथ होगी अर्बन ग्रोथ की तुलना में, और जो दूसरा जो पेनिट्रेशन है चीजों को लेकर वो वहां पे अभी काफी कम है। फिलहाल 45% कंजम्पशन ग्रामीण भारत से आता है और बचा हुआ शहरों से आता है। सबसे पहले इन, अ, पर्टिकुलरली अगर FMCG पे फोकस करें तो भारत का, अ, चौथा सबसे बड़ा सेक्टर है ये। उम्मीद है कि 15% की कंपाउंडेड ग्रोथ आती आपको दिखेगी और 2030 तक जो ई कॉमर्स होगा वो 11% का योगदान देगा पूरी FMCG बिक्री में। तो कौन से स्टॉक्स पे आपकी, अ, नजर होनी चाहिए और कौन से स्टॉक्स, अ, फोकस में रहेंगे, इसी के चलते जो लिस्ट है वो स्क्रीन पे बस आ ही रही होगी, जो काफी जाने माने नाम है, काफी मोमेंटम वाले स्टॉक्स है और काफी इन्वेस्टर्स के फेवरेट भी है, जैसे कि आईटीसी, एचयूएल, नेस्ले, डाबर जैसे स्टॉक्स इस लिस्ट में आते हैं। FMCG के साथ साथ अप्लायंसेज और कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में भी आपको 9% की ग्रोथ आती दिखेगी और इसी के चलते आपको नजर रखनी है वोल्टास, ब्लू स्टार, हैवेल्स जैसे स्टॉक्स पर।
ओके, तो ये है आपके लिए कंजम्पशन प्लस FMCG दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो कॉम्बिनेशन जबरदस्त कमाल करके दिखेगा और ऐसे में कुछ बेहतरीन स्टॉक आप चुनकर यहां पर कर सकते हैं निवेश। ये है आपके लिए एक अगली बेहतरीन थीम।